दोस्तो अगर आप iPhone या तो फिर Android phone के अंदर WhatsApp यूज़ करते है तो WhatsApp के अंदर एक setting on होता है जिससे जो दूसरे WhatsApp user होते है उसे पता चलता है कि आपने last time WhatsApp कब देखा उसे हम बोलते है कि last scene time stamp तो अगर आप चाहे तो ये particular setting बन कर सकते है तो उसे कैसे बन करना है iPhone या तो फिर Android phone के अंदर तो वह जानकारी के लिए इस वीडियो के सुन से लेकां तक देखते रही है आप देख रहे है तो चलिए देखते हैं दोस्तो अब हमारा Amazon का अफिले स्टोर भी अवेलेबल है वहां पर कुछ उसपूल गैजेट्स और इक्क्यूपमेंट लिस्टेड है अगर आपको जाना है वाटसप का जो सेटिंग से उसमें जाना है और उसमें से अकाउंट और वहां से प्राइवसी जब आप प्राइवसी में जाएंगे तो यहां पे कुछ सेटिंग आपको दीखेंगे इंटरनेट आपको आपको आउन रखना है यहां पर पहला सेटिंग है ल तो उसे बंद कर सकता हूं मैं यहां पर nobody कर दोगा तो जैसे मैंने nobody कर दिया तो यहां पर instruction दी गई है आपको यह चीज दियान में रखनी है कि अगर आप यह last time status बंद कर देंगे तो आप दूसरे का भी वो status नहीं देख पाएंगे तो यह चीज दोनों तरफ win-win situation है आप last time आपने WhatsApp कब use किया है तो अब हम देखते हैं कि यह particular जो last scene का setting है वो Android में कैसे use करना है तो उसके लिए आपको यहां पे जो generally Android में settings का control होता है तीन dots वहां पे जाना है वहां से settings में जाना है उसमें से भी यहां पे आपको जाना है account में और उसमें privacy जब आप privacy में जाएंग तो अब मेरा जो last scene status है वो कोई नहीं देख पाएगा लेकिन में भी किसी और का नहीं देख पाऊंगा क्योंकि यहां पे भी यह instruction particularly दी गई है if you don't share your last scene you won't be able to see other people's last scene तो यह दोनों तरफ win-win situation है एक चीज़ आपको त्यान में रखनी है कि अगर आप अपना last scene status बंद कर र किजिए तो जब भी मैं चैनल पर नहीं वीडियो अप्लोड करूंगा तुरंत आपके डिवाइस में उसका push notification मिल जाएगा और आप मेरा नहीं वीडियो देख पाएंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद